ज़िंदगी में ऑलरेडी कितना stress होता है और उससे ऊपर इंग्लिश में भी है wordstress. अगर आप इंग्लिश सीख रहे हैं तो I am sure आपने सिलेबल्स और wordstress ये दो चीज़ें ज़रूर सुनी हैं और आप सोचते होंगे मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ पर मुझे सिलेबल्स और wordstress समझ नहीं आते हैं। अगर आपकी ऐसी सिचुएशन है तो आपके लिए ही ये वीडियो खास है। और अगर आपको नहीं पता है इनके बारे में और आप सिर्फ Pronunciation इंप्रूव करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए भी है, क्योंकि आज के लेसन में मैं Pronunciation का एक बहुत बेसिक और इम्पॉर्टेंट हिस्सा क्लियर करने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि सिलेबल्स और wordstress आखिर होते क्या हैं और ये हमारी Pronunciation के लिए कैसे बहुत महत्वपूर्ण है। तो मेरा नाम है मिशेल, आप मुझे देख रहे हैं Learnex पर, जहां हम सीखते हैं english through hindi. तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, इससे पहले कि मैं बोर्ड पर लिखे वर्ड्स के बारे में आपको बताऊं, मुझे पहले आपको बताना पड़ेगा कि सिलेबल्स होते क्या हैं। सो बेसिकली सिलेबल्स होते हैं हर शब्द के हिस्से। जी हाँ, सिलेबल्स होता है डिफरेंट पार्ट्स जिसमें आप किसी भी वर्ड को डिवाइड कर सकते हैं। I think सबसे आसान तरीका इसको सीखने का है, आप कोशिश कीजिए अपने वर्ड को डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करने की। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं क्या कह रही हूँ तो मुझे एक एग्जाम्पल दिखाने दीजिए। तो मेरा नाम है मिशेल, मेरे नाम में टोटल दो हिस्से हैं, पर मुझे कैसे पता? वो इसलिए क्योंकि मैं काउंट करके चेक कर सकती हूँ मेरे नाम में कितने पार्ट्स हैं। मिशेल जी। अब अपने नेम के हिस्से काउंट करके ट्राई कीजिए, कीजिए कीजिए। ओके, वेल आई होप आप समझ चुके हैं कि सिलेबल्स एग्जैक्टली होते क्या हैं। ये होते हैं डिफरेंट पार्ट्स जिसमें हम किसी भी वर्ड को डिवाइड कर सकते हैं। आइए हम इन सारे वर्ड्स को जो बोर्ड पर लिखे हैं उन्हें डिवाइड करके देखते हैं और जानते हैं कि हर वर्ड में कितने सिलेबल्स हैं। जब हम ये जान लेंगे उसके बाद हम जानेंगे कि wordstress क्या होता है। तो ये वर्ड है फास्ट। वेल, मैं इस वर्ड को फास्ट तो नहीं कहती ना, राइट? मैं कहती हूँ फास्ट, तो मतलब मैंने सिर्फ एक बारी क्लैप किया, इसका मतलब है कि इस वर्ड में सिर्फ वन सिलेबल है। नेक्स्ट वर्ड है पर्सन। काउंट करके, क्लैप करके चेक कीजिए, पर्सन, इसमें टू सिलेबल्स हैं। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप अपने चिन के नीचे अपना हाथ रखें और जितनी बारी आपका मुंह बोलते हुए नीचे आपके चिन को टच करेगा उतने उस वर्ड्स में सिलेबल्स होंगे। Okay, let's try the next one. Beautiful, beautiful. इसमें टोटल थ्री हिस्से हैं। Beautiful, beautiful. Next, information, information, four.
Breakfast, two. अब बाकी के वर्ड्स को आप खुद ट्राई कीजिए वीडियो पॉज करके और फिर प्ले कीजिए और चेक कीजिए कि क्या आपके आंसर सही हैं या गलत। आइए शुरू करते हैं और चेक करते हैं कि आपके आंसर सही हैं या गलत। Banana, three parts. Tomorrow has three parts. University, university, it has total five parts. Today has two parts. Minute, two. Interesting, three. Expensive, three again. Communicate. मैंने कितनी बारी क्लैप किया? फोर टाइम्स। इसका मतलब हम इस वर्ड को फोर पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। और फॉरगेट, बिगिन और डिसाइड सब में टू टू सिलेबल्स है। अब मैं आपको बताऊंगी कि wordstress क्या होता है। तो wordstress होता है जब भी हम हर वर्ड में किसी एक हिस्से को ज़्यादा स्ट्रेंथ के साथ यानी ज़्यादा ज़ोर से और खींच के बोलते हैं। ओके, पर ये रूल सिर्फ टू और मोर सिलेबल वाले वर्ड्स में अप्लाई करता है, यानी जिन वर्ड्स में सिंगल सिलेबल होता है उसमें हमें wordstress के बारे में बिल्कुल स्ट्रेस नहीं करना है। जैसे कि फास्ट में हमें wordstress के बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पर पर्सन में हमें परेशान होने की ज़रूरत है, क्योंकि या तो यहाँ पे पर पे स्ट्रेस होगा या सन पे। लेट्स चेक। पर्सन, जी, यहाँ पर स्ट्रेस है अ पे। पर्सन एक नाउन है, पर्सन यानी एक व्यक्ति। ब्यूटिफुल, ब्यूटिफुल, यहाँ पे स्ट्रेस है यू पे। ब्यूटिफुल। इंफॉर्मेशन, स्ट्रेस है ए पे। ब्रेकफास्ट, तो याद रखिएगा दोस्तों, इसको हम ब्रेकफास्ट नहीं कहते हैं। मेरे बहुत से स्टूडेंट्स बोलते हैं ब्रेकफास्ट, जो कि गलत है। हम कहेंगे ब्रेकफास्ट और स्ट्रेस रहेगा ए पे। नेक्स्ट इज बनाना, इसको हम बनाना नहीं या बनाना नहीं बट बनाना बोलते हैं, बनाना, और स्ट्रेस रहता है ए पे। And in the next word tomorrow, हमारा स्ट्रेस होगा ओ पे। अब बाकी के वर्ड्स पे आप दोबारा से वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए स्ट्रेस कहाँ पर है और फिर अपने आंसर्स कंपेयर कीजिए। यूनिवर्सिटी में स्ट्रेस होगा वेयर, ई पे। टुडे में स्ट्रेस होगा डे पे। मिनट में स्ट्रेस होगा ई पे, मिनट, और ये भी एक नाउन है।
इंटरेस्टिंग, इन इस वर्ड को भी हम इंटरेस्टिंग नहीं कहते हैं, हम कहते हैं इंटरेस्टिंग, यानी ये किताब बहुत ही रोमा रो, रोचक है, which means this book is very interesting. Next word है एक्सपेंसिव। इस वर्ड में स्ट्रेस होगा ए पे, एक्सपेंसिव। और ऐसे ही हम कम्युनिकेट नहीं बट कम्युनिकेट कहते हैं, इसका मतलब जो स्ट्रेस है वो यू पर है। क्या आप सोच सकते हैं अगर आप इन सब वर्ड्स में गलत स्ट्रेस करेंगे तो सुनने वाला शायद आपको समझ ही ना पाए और आपकी Pronunciation कितनी ख़राब साउंड करेगी। इसीलिए word stress बहुत इंपॉर्टेंट है। And next word is forget. इसमें स्ट्रेस है ए पे। ऐसे ही बिगिन में स्ट्रेस है ई पे और डिसाइड में स्ट्रेस है ई पे। डिसाइड। फॉरगेट, बिगिन और डिसाइड वर्ब्स हैं, यानी क्रिया, एक्शंस। आप सोच रहे होंगे कि मैं बीच बीच में आपको ये क्यों बता रही हूँ कि कौन से वर्ड्स नाउन्स हैं, कौन से वर्ब्स हैं, राइट? वेल, ये एक बहुत ख़ास रीज़न की वजह से। अब मैं आपको तीन बहुत यूज़फुल रूल बताने वाली हूँ, ओके? पहला रूल ये है कि टू सिलेबल्स वाले जो भी नाउन्स होते हैं उनमें ज़्यादातर स्ट्रेस पहले सिलेबल पे होता है, जैसे कि पर्सन, ओके, एंड मिनट। आपने नोटिस किया कि दोनों में टू सिलेबल्स हैं और दोनों ही नाउन्स हैं, इसलिए इन पे स्ट्रेस फर्स्ट सिलेबल पर है। क्या आप और ऐसे वर्ड सोच सकते हैं? ओके, अब देखते हैं हमारे तीन वर्ड्स जो कि वर्ब्स हैं। अगर आप नोटिस करेंगे ये तीनों वर्ब्स में टू सिलेबल्स हैं और इन तीनों में ही जो स्ट्रेस है वो सेकंड सिलेबल पर है। तो हमारा दूसरा रूल ये है कि टू सिलेबल वर्ब्स में हमेशा स्ट्रेस सेकंड सिलेबल पर आता है, जैसे कि फॉरगेट, बिगिन, डिसाइड। ओके, और अब हमारा जो आखिरी बहुत इंपॉर्टेंट रूल है वो ये है कि चार या चार से ज़्यादा सिलेबल्स अगर किसी वर्ड में होते हैं तो उसमें स्ट्रेस शुरू में या एंड में नहीं आता, पर अक्सर बीच में आता है। आइए देखते हैं अपने फोर या फोर से ज़्यादा वाले सिलेबल्स वर्ड्स। तो कम्युनिकेट में चार सिलेबल्स हैं और हमारा स्ट्रेस आ रहा है वर्ड के बीच में, ना कि शुरुआत में या एंड में। सेम इंफॉर्मेशन में स्ट्रेस बीच में आ रहा है, इंफॉर्मेशन। और इसी तरीके से हमारे पास है यूनिवर्सिटी, जिसमें हमारा स्ट्रेस आता है बिल्कुल बीच में, यूनिवर्सिटी। ओके, तो कैसा लगा? ये तीनों रूल्स आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हैं। ऑफ कोर्स Pronunciation में कोई भी रूल हंड्रेड परसेंट कभी भी अप्लाई नहीं होता, पर आप ये समझ सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये रूल्स वर्क करते हैं और अगर आपको कन्फ्यूजन है आप इन्हें याद कर सकते हैं ताकि आपकी Pronunciation ओवरऑल इम्प्रूव हो पाए।
अब आइए एक छोटा सा टेस्ट कीजिए मेरे साथ। टॉप पे ये जो सारे वर्ड्स लिखे हैं, मैं इस सेंटेंस की बात नहीं कर रही हूँ, इन सब के सिलेबल्स काउंट कीजिए और चेक कीजिए कि आपके जवाब सही हैं या गलत। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है। आई होप आपने टेस्ट किया हो और मैं आपके लिए अब सही जवाब लिखने वाली हूँ। Happy has two syllables, fear has two syllables, digital has three, education has four and communication has five. Education में stress ए पे है और कम्युनिकेशन में stress you पे है। अगेन क्योंकि ये फोर या फोर से ज़्यादा हैं इसलिए stress हमेशा बीच में आएगा। ओके, और ये है हैप्पी और ये है फियर, दोनों ही एक फीलिंग वर्ब हैं। हैप्पी एंड फियर, ये दोनों एक नाउन्स हैं जो हमें हमारी फीलिंग्स के बारे में बताते हैं कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। I am feeling happy, I am feeling fearful. In other words हम कह सकते हैं कि ये एडजेक्टिव्स हैं क्योंकि ये नाउन्स के बारे में हमें ज़्यादा बता रहे हैं। तो रूल ये भी है कि अगर एडजेक्टिव हो दो सिलेबल वाले या नाउन हो दो सिलेबल वाले तो stress हमेशा फर्स्ट सिलेबल पे आएगा। Happy, fear, person and minute. Okay, और ये एक फाइनल सेंटेंस है जिसका आपको टोटल सिलेबल्स काउंट करने होंगे, तो वीडियो पॉज कीजिए और सिलेबल्स काउंट कीजिए। ओके, आई होप आपने सिलेबल्स काउंट कर लिए होंगे and let's check. She opened the door for him. तो इसमें टोटल सेवन सिलेबल्स हैं। Okay, thank you so much guys मेरे साथ ये लेसन देखने के लिए। ये बहुत ही बेसिक और इम्पोर्टेंट लेसन है आपकी Pronunciation इंप्रूव करने के लिए। इसमें आपने सीखा है सिलेबल्स क्या होते हैं और word stress क्या होते हैं, और इसके साथ ही आपने सीखे हैं थ्री इंपॉर्टेंट रूल्स जो आपकी Pronunciation इंप्रूव करने में आपकी मदद करेंगे। मेरा नाम है Michelle. I will see you again very soon. Till then you take care. Bye bye.